हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती में हाई कोर्ट का जो आदेश है आ चुका है। ये आदेश आपके सामने है और इसमें ये कहा गया है कि अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती में कुल मिला के जो सत्ताईस हज़ार सात सौ तेरह सीटें अभी बची हुई हैं उन पर एक नई शिक्षक भर्ती तत्काल शुरू की जाए और इसके लिए कोर्ट ने सरकार को दो माह का समय दिया है। और यहाँ पर मैंने पूरा वीडियो बना के आप लोगों को रात में ही दे दिया था, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पर जाकर आप इसे समझ सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट है आपका पैरा नंबर 35 और पैरा नंबर 35 आप पढ़ लीजिएगा। और यहाँ पर इसकी जो पूरी हिंदी व्याख्या है मैंने आपको वीडियो में उपलब्ध करवा दी है, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। आज के अखबारों में भी इसके बारे में पूरी डिटेल्स जारी की गई है, आप यहाँ देख सकते हैं। इलाहाबाद हाई कोर्ट की लखनऊ बेंच ने कहा, कानूनी बाधा न हो तो भर्ती परीक्षा कराने का निर्णय दो माह में लें। शिक्षक के सत्ताईस हज़ार सात सौ तेरह पदों पर भर्ती को उठाएँ कदम। देखो, यहाँ पर हाई कोर्ट की लखनऊ बेंच ने राज्य सरकार बेसिक शिक्षा परिषद को आदेश ये दिया है कि वह वर्ष 2018 में शुरू की गई प्रक्रिया के तहत सत्ताईस हज़ार सात सौ तेरह पदों के संबंध में सहायक शिक्षक भर्ती परीक्षा यानी कि ATRI कराने के लिए तत्काल कदम उठाएं। न्यायालय ने कहा कि इस संबंध में कोई कानूनी बाधा न हो तो ATRI कराने का निर्णय दो माह में ही ले लिया जाए। न्यायालय ने मामले में अपील दाखिल करने वाले सभी अभ्यर्थियों को अधिकतम उम्र सीमा संबंधी लाभ देने का भी विचार किया, यानी कि ऐसे अभ्यर्थी जो कि ओवर एज हो गए हैं वो भी इस परीक्षा में शामिल हों। इस प्रकार उम्र सीमा में छूट देने की बात कही गई है। न्यायालय ने आदेश दिया है कि ATRI कराने में अगर कोई बाधा हो तो इस संबंध में विस्तृत जानकारी अखबारों में प्रकाशित कराई जाए, ताकि अभ्यर्थियों को ये पता चल सके कि ये परीक्षा आखिर क्यों नहीं हो रही है। निर्णय न्यायमूर्ति राजन राय, न्यायमूर्ति ओम प्रकाश शुक्ला की खंडपीठ ने आलोक कुमार और अन्य समेत दर्जनों विशेष अपीलों पर साथ सुनवाई कर पारित किया है। ये अपीलें एकल पीठ के वर्ष 2018 के उस आदेश के विरुद्ध दायर की गई थी, जिसमें 21 मई 2018 का शासनादेश निरस्त कर एकल पीठ ने ATRI 2018 के न्यूनतम मार्क्स को सामान्य और आरक्षित वर्ग के लिए क्रमशः 45 और 40 बरकरार रखने का आदेश दिया था। आपको पता होगा कि पहले ये जो कट ऑफ थी ये 30-33 लगाई गई थी, लेकिन बाद में ये बढ़ा दी गई थी। उसी के खिलाफ ये मामला दर्ज हुआ था। 2020 में ये याचिका डाली गई थी, जिस पर अब 2024 में फैसला आया है और ये कहा गया है कि जो बचे हुए पद हैं उन पदों पर जल्द ही एक नई शिक्षक भर्ती कराई जाए। अब यहाँ पर जो सरकार का स्टैंड है अभी आया नहीं है, सरकार क्या करेगी इस पर फिलहाल, क्योंकि ऑर्डर तो आ चुका है, ऑर्डर का अध्ययन करने के बाद अब सरकार क्या कहती है ये देखने लोग, ये मतलब इस पर लोगों की नज़र है कि सरकार इस पर क्या करती है।
तो अपीलार्थियों का कहना है कि एकल पीठ के आदेश के बाद हुए एटीआरआई में 2018 में इकतालीस हज़ार पाँच सौ छप्पन अभ्यर्थी सफल हुए थे। तो जो बची हुई सीटें हैं उनको उनहत्तर हज़ार में जोड़ा नहीं गया। इस बात का उल्लेख भी यहाँ पर किया गया है कि जो सीटें बची हुई थी उन सीटों को उनहत्तर हज़ार में ऐड, मतलब ऐड नहीं किया गया और ये सीटें जो हैं ऐड नहीं हुई हैं, तो इस पर अभी भर्ती नहीं हो पाई है। तो इस पर भर्ती का निर्णय सरकार साठ दिनों के अंदर ले। तो फ्रेंड्स, ये एक बड़ा ऑफ़र है आप लोगों के लिए। अगर ये भर्ती होती है तो निश्चित रूप से बहुत सारे अभ्यर्थी जो कि इंतज़ार कर रहे हैं, बहुत सारे अभ्यर्थी अभी यहाँ आप देख सकते हैं उत्तर प्रदेश के बेसिक शिक्षा विभाग में नई शिक्षक भर्ती के लिए महाधरना पाँच सितंबर को। तो और भी बच्चे हैं जो कि आरक्षित वर्ग के हैं और वो दो सितंबर को मुख्यमंत्री आवास के सामने धरना करने वाले हैं, ऐसी जानकारी भी मिल रही है। फिलहाल वर्तमान समय में कोई शिक्षक भर्ती 2018 के बाद आई नहीं है और इसी वजह से यह आदेश काफ़ी अहम हो जाता है और बहुत सारे बच्चे जो कि मतलब योग्यताधारी हैं वो अब अपनी निगाहें इसी भर्ती पर टिका चुके हैं। अब देखना योग्य देखने योग्य ये होगा कि इस भर्ती में बीएड को शामिल किया जाता है या नहीं नहीं किया जाता है, क्योंकि फ़िलहाल यह एक नई भर्ती होगी तो नई भर्ती नए नियमों के मुताबिक ही होनी चाहिए। फिलहाल इस पर सरकार कानूनी रूप से सलाह मशवरा करने के बाद ही विज्ञापन जारी करेगी ताकि ये भर्ती जो है वो फ़िलहाल जैसे कि हर भर्ती पहुंच जाती है कोर्ट में, ये भर्ती ना जाने पाए। तो ये आज की अपडेट्स, बाकी आप आज के अखबारों में जाकर देख सकते हैं। देखो, पीसीएस का परिणाम जारी कर दिया गया है और अंतिम रूप से चयनित लोगों में दो नए अभ्यर्थी शामिल हैं। हालांकि जो पांच नए आवेदकों को इंटरव्यू में मौका मिला था और इसमें इंक्लूडिंग शरण, क्या नाम था उनका, श्रवण, श्रवण उपाध्याय, वो भी सफल नहीं हो पाए हैं। श्रवण पांडे नाम था, तो श्रवण पांडे भी इसमें सफल नहीं हो पाए हैं। कारण ये था कि जो अलग से इंटरव्यू हुआ था उसमें पांच लोग शामिल हुए थे और पांचों अभ्यर्थियों में से किसी का भी चयन नहीं हुआ है। ऐसे में माना जा रहा है कि चयनित होने वाले दो नए अभ्यर्थी पूर्व में आयोजित साक्षात्कार में शामिल हुए थे, लेकिन अंतिम तौर पर उनका चयन नहीं हो पाया था। अब नए सिरे से मेरिट के निर्धारण के बाद जारी संशोधित परिणाम में उनका चयन हो गया है। यानी कि पिछली बार तो इंटरव्यू में शामिल हुए थे दो लोग जिनका चयन नहीं हो पाया था, लेकिन इस बार जब लिस्ट आई है तो उनका चयन हो गया है। हालांकि यहाँ पर श्रवण पांडे का चयन भले ही नहीं हुआ है, लेकिन इनकी वजह से एक बहुत बड़ी विसंगति सामने आई है। साथ ही साथ ये भी है कि दो ऐसे लोग जो कि शायद सफल नहीं हो पाते इस साल, तो उन लोगों को भी सफलता मिल गई है। तो इस प्रकार से ये जो नई लिस्ट है वो जारी कर दी गई है और रिजल्ट जो है वो चस्पा कर दिया गया है। चौथे दिन बड़ी उपस्थिति, जैसा कि आप लोग जान रहे हैं, सिपाही भर्ती का आज अंतिम दिन है और इसमें जो जीएस पूछे गए फ्रेंड्स वो काफ़ी टफ लेवल के हैं। हर शिफ्ट की जो जीएस है मैंने उस पर एक अलग अलग वीडियो बनाकर अपलोड कर दिया है, तो आप लोग जीएस ज़रूर देखा करें। ये जीएस आपके आने वाली सभी शिक्षक भर्तियों के साथ साथ R O R O, U P P C S और अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जीएस का लेवल काफ़ी टफ रखा गया था। हालांकि कुछ प्रश्न बहुत ही बेसिक लेवल के थे, लेकिन कुछ प्रश्न बहुत ही टफ लेवल के थे और हर दिन ऐसा हुआ।
कि परीक्षा हालांकि शुचितापूर्ण संपन्न हुई है, लेकिन फिर भी कुछ लोग यहाँ पर नाम बदलकर, डुप्लीकेट आईडी लेकर या कुछ न कुछ गड़बड़ी करने के उद्देश्य से इस परीक्षा में शामिल होने का प्रयास किए, उनको पकड़ा गया है और उन पर अब एफआईआर दर्ज करके मुकदमा चलाया जाएगा। फिलहाल 22 लोग अब तक गिरफ्तार किए गए हैं और ये वही लोग हैं जो कि परीक्षा में सेंध लगाने का प्रयास कर रहे थे। तो 22 लोगों को गिरफ्तार किया गया, जिनमें तीन जो हैं वो साल्वर ही हैं। और देखो यहाँ पर उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में चयनित शिक्षकों के समर्थन में आया राष्ट्रीय शैक्षिक महासंघ। तो फिलहाल यहाँ पर जो राष्ट्रीय शैक्षिक महासंघ है वो मांग कर रहे हैं कि मुख्यमंत्री को पत्र लिखा है उन्होंने, चार साल से काम कर रहे शिक्षकों की सेवा सुरक्षा की मांग की गई है। वहीं आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थी दो सितंबर को मुख्यमंत्री आवास के घेराव की तैयारी में लगे हुए हैं। तो जो आरक्षित वर्ग है वो अभ्यर्थी दो सितंबर को मुख्यमंत्री आवास के घेराव की बात कर रहे हैं। वहीं पर जो लोग चयनित हो चुके हैं तो उनकी मतलब सेवा बनी रहे, इस पर भी यहाँ पर प्रयास किया जा रहा है। महासंघ के प्रदेश अध्यक्ष अजीत सिंह और प्रदेश महामंत्री भगवत सिंह ने सीएम को पत्र लिखा है। इसमें बताया गया है कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में निर्धारित प्रक्रिया से चयनित शिक्षक कई साल से अपनी सेवा दे रहे हैं। तो इलाहाबाद हाईकोर्ट के हाल के आदेश के बाद इनकी सेवा में विषम परिस्थितियां पैदा हो रही हैं, जबकि इनका कोई दोष नहीं है। तो उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती पर ये अपडेट है और फिलहाल यही सारी अपडेट्स आज के अखबारों में हैं। मुख्य रूप से जो जानकारी सामने आ रही है वो अड़सठ हज़ार पाँच सौ और सत्ताईस हज़ार सात सौ तेरह शिक्षक भर्ती को लेकर है, जिसके बारे में पूरी डिटेल्स मैंने आपको अवेलेबल करवा दिया है। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, और सेशन अगर आपको अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। बाकी जो भी अपडेट्स रहेगी इस चैनल पर आपको मिलती रहेगी, बशर्ते कि आपने चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ हो। तो पहली बार अगर रहें तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और अगर आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलता है तो आप हमारा Telegram channel study with Gyan Prakash join कर लीजिएगा। दोनों का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में दिया गया है। Thank you so much.